Hello everyone, welcome to my channel Fragrance of Nature and Creativity. और आज के Mondayupdate की शुरुआत ये एक बहुत ही प्यारी सनबर्ड्स के साथ। सनबर्ड ने ये देखिए कितने सुंदर से दो बेबीज़ दे रखे हैं। अब ये थोड़े बड़े हो गए हैं और कितनी प्यारी लग रही हैं अपने नेस्ट में बैठी हुई। मेरे घर में दो तरह की बर्ड्स ने नेस्ट बनाया है, एक स्पैरोज़ ने बनाया है और एक ये सनबर्ड ने बनाया हुआ है। और ये मनी प्लांट की बेल के ऊपर ही इन्होंने नेस्ट बनाया और किचन के पास। और बहुत ही सुंदर लगती हैं जब इनको हम देखती हूँ, मैं आते जाते इनको देखती हूँ तो बहुत ही फ्रेश और अच्छा फील होता है हमें इन्हें देखकर। बस इनकी पेरेंट्स इनके पास आते हैं, इनको खाना खिलाते हैं और चले जाते हैं। और ये दोनों बर्ड्स इसी में ही रहती हैं, जब इनके पास जाओ तो ये अंदर हो जाती हैं। बहुत ही अच्छा और लकी होता है बर्ड्स का नेस्ट बनाना आपके घर में। और आज के Mondayupdate में देखिए summer flowers के बारे में हम देखेंगे। 15 प्लस summer flowers मैं आपको दिखाऊंगी। वैसे तो मेरे garden में बहुत सारे summer flowers खिल रहे हैं, लेकिन मैं आज आपको थोड़े से summer flowers दिखाऊंगी। सबसे पहले ये विंका का फ्लावर है। काफ़ी कलर के विंका मेरे पास, हाइब्रिड विंका और दूसरी, दूसरे विंका देसी तरह के भी लगे हुए हैं। ये वाइट देसी विंका है और देखिए जहाँ पे इसके सीड्स गिरते हैं वहीं पे देखिए कितने सुंदर सुंदर न्यू प्लांट्स इसके तैयार हो जाते हैं। और इनके प्लांट्स मैं शिफ्ट नहीं करती, उसी प्लांटर में चलने देती हूँ जहाँ पे इसके सीड गिरते हैं, क्योंकि अगर हम शिफ्ट करेंगे तो हमारे पास प्लांटर्स की भी कमी हो जाती है। और ये कोचिया, ये तीन मैंने सीड से ग्रो किए थे। इसके बीच में भी एक वाइट कलर का विंका खिल रहा है। इस प्लांट बोट शेप प्लांटर में मैंने तीन कोचिया लगा रखे हैं। और ये हमारे सेकंड नंबर पे है ये गिलाडिया का plant, yellow gaillardia and red and yellow shaded gaillardia. ये भी मैंने सीड से ही ग्रो किए थे और ये कटिंग से भी बहुत अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। और तीसरे नंबर पे देखिए जरबेरा का प्लांट। जरबेरा के भी ये मेरे पास काफ़ी पुराना प्लांट है, रेड कलर के फ्लावर्स आते हैं और बहुत सारे प्लांट्स इसमें मल्टीप्लाई हो चुके हैं और हम इसके न्यू प्लांट्स भी बना सकते हैं अगर चाहें तो। ये देखिए यहाँ से इसकी बड्स निकल रही हैं न्यू। जरबेरा की भी समर में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है, बस इसको आप शेड में थोड़ा सा शिफ्ट कर दें गर्मियों में। और ये फोर्थ नंबर पे देखिए हमारा यूफोबिया मिली का प्लांट है। यूफोबिया मिली भी बहुत ही सुंदर प्लांट लगता है, इसके देखिए भरा हुआ है ये पूरा फ्लावर्स के साथ। बस इसको आप पानी कम दें तो बहुत अच्छी फ्लावरिंग देगा ये। और ये फिफ्थ नंबर पे हमारा सिलोशिया का प्लांट। और ये सब मेरे फ्री के प्लांट्स हैं, मैं हर वीडियो में आपके साथ शेयर करती हूँ अपने फ्री के प्लांट्स। कॉक्सकॉम्ब एंड सिलोशिया के बहुत सारी वैरायटी के अलग-अलग प्लांट्स मेरे पास हैं। इनको मैंने किसी को भी दोबारा से नहीं लगाया, ये गर्मी आने पे अपने आप ही मेरे garden में निकल आते हैं अलग-अलग प्लांटर्स में। और बहुत ही सुंदर शेप के और कलर के अलग-अलग तरह के देखिए ये सिलोशिया के प्लांट्स निकल रहे हैं।
इन्हें मैं शिफ्ट नहीं करती, इनको शिफ्ट करेंगे तो बहुत सारे प्लांटर्स चाहिए मेरे को इनको शिफ्ट करने के लिए। ये जो मैंने आपके साथ बेस्ट आउट ऑफ़ वेस्ट जो मैं इकट्ठा करती हूँ garden का शेयर किया था लास्ट वीडियो में, इसमें मैंने ये देखिए धतूरा का प्लांट है, ये भी सेल्फ जर्मिनेट हुआ है, ये जीनिया लगाया था और सिलोशिया सब सेल्फ जर्मिनेट हुए हैं मिट्टी के अंदर जो इसके सीड्स थे वो सब अपने आप देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं। और जब ये बड़े हो जाएँगे तो पूरा प्लांटर हमारा भर जाएगा। और एक ये वैरायटी है सिलोशिया की, ये भी रोज़ के प्लांट में निकला हुआ है अपने आप। बहुत ही ब्यूटीफुल शेप का ये सिलोशिया का प्लांट है। मेरे पास white, yellow and pink and red colour के अलग अलग शेड्स हैं और ये बालसम भी मैंने कटिंग से ग्रो किए हैं। कटिंग से भी हम बालसम को ग्रो कर सकते हैं और सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। और यहाँ पे मैंने सब क्लस्टर में अपने रोज़ प्लांट्स को रख दिया हुआ है। हर तरह का रोज़ प्लांट है, ये अभी भी फ्लावरिंग कर रहे हैं और इसीलिए हम मैंने इसको क्लस्टर में रखा है कि इनका आपस में मॉइस्चर बना रहे और गर्मी में हमारे रोज़ प्लांट ख़राब ना हो। और ये हमारा सिक्स नंबर पर है ये परसुलेन का प्लांट और ये ड्वार्फ इक्सोरा के प्लांट में लगे हुए हैं। देखिए चार पांच तरह के प्लांट लगे हैं और ये सेवन्थ नंबर पर स्पाइडर लिली का प्लांट और यहाँ पे भी सारे purslane mix and match planters में लगे हुए हैं। Red, yellow and magenta colour का परसुलेन का प्लांट है मेरे पास और बहुत ही अच्छा और सुंदर लगता है देखने में ये गर्मियों में। और ये हमारा एट्थ नंबर पर है सनफ्लावर का, ड्वार्फ सनफ्लावर फ्लावर का ये प्लांट है। और जहाँ पे भी जब इसके स्पेंट हो जाते हैं फ्लावर और इसके ये देखिए सीड पॉड बन जाता है। जब ये सूख जाते हैं तो इसमें ये सीड्स काफ़ी सारे होते हैं एक ही सीड पॉड में। और ये ब्लैक कलर के सीड्स हैं, जब ये झड़ के इधर उधर प्लांटर्स में गिर जाते हैं तो इसके न्यू प्लांट्स अपने आप ही तैयार हो जाते हैं। और ऐसे ही मैं इनको भी झाड़ कर इधर उधर जब प्लांटर्स में हम फेंक देंगे तो समर सीज़न पर अपने आप सेल्फ जर्मिनेट हो जाते हैं। और ये डाइंथस की कटिंग लगाई थी मैंने, ये भी सेव हो जाते हैं, आप इनको भी सेव कर सकते हैं नेक्स्ट सीज़न के लिए। और ये देखिए ये मेरे डॉग फ्लावर्स अभी भी फ्लावरिंग कर रहे हैं। ये इस डॉग फ्लावर के सीड पॉड हैं। डॉग फ्लावर भी काफ़ी इधर उधर जब इनके सीड्स, ये ब्लैक कलर के देखिए ये इसके सीड्स हैं, जब झड़ जाते हैं तो सीज़न आने पे हमें ये मिल जाते हैं। और ये नाइन्थ नंबर पर है हमारा जीनिया का फ्लावर। जीनिया तो summer फ्लावर्स का राजा है, जैसे पिटूनिया हमारा विंटर फ्लावर्स का राजा होता है, वैसे जीनिया बहुत ही सुंदर, ये सब टॉल वैरायटी के जीनिया हैं और सब मैंने सीड से ग्रो करे हुए हैं। मैं इनके सीड्स कलेक्ट कर लेती हूँ और ख़ुद ही इनके प्लांट्स तैयार करती हूँ समर सीज़न के लिए। और बहुत सारे मेरे पास जीनिया के प्लांट्स हैं क्योंकि मैं इनका कोई भी सीड थ्रो नहीं करती। अगर इसका सीड कहीं गिर भी जाए तो भी ये सीज़न आने पे जीनिया के प्लांट्स भी अपने आप निकल आते हैं।
और ये है बिस्कस टेंथ नंबर पे। और ये जीनिया देखिए एक और कलर में, ये सब अलग अलग प्लांटर्स में निकले भी हुए हैं और ख़ुद कुछ मैंने सीड से ग्रो भी किए हैं। और ये सब सनफ्लावर है। और इलेवेंथ नंबर पे है हमारा ये देखिए इग्जोरा का प्लांट। इग्जोरा भी एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है। बस ये विंटर सीज़न में थोड़ा डोमेंसी में होते हैं और समर सीज़न पे देखिए अपने आप ही इसका, इसके फ्लावर्स अच्छे से निकलने स्टार्ट हो जाते हैं। और ये सब सा, इसके बीच में भी सिलोशिया के प्लांट्स निकल रहे हैं। और ये ट्वेल्थ नंबर पे है गोम्फ्रीना का प्लांट। गोम्फ्रीना के भी red sorry magenta pink and white colour के फ्लावर्स होते हैं। मेरे पास इसका यही फ्लावर है। ये सब मैंने सीड से ग्रो किए हैं। लास्ट ईयर मैंने ये अलमांडा के प्लांट में ही इसके सीड्स डाल दिए थे और सारे इकट्ठे प्लांट्स निकल आए हैं। और इसमें भी देखिए एक परसुलेन भी येलो कलर का निकल रहा है। और ये थर्टीन नंबर पे हमारे अलमांडा का प्लांट भी है। ये भी परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है। समर सीज़न में बहुत अच्छी इसकी फ्लावरिंग होती है। और ये है हमारा फोर्टीन नंबर पे गिलाडिया का प्लांट और ये है बेसिल, जिसे हम वन तुलसी भी बोलते हैं। ये बहुत अच्छी आयुर्वेदिक प्लांट है। और फोर्टीनथ नंबर पे देखिए हमारा ये है मधुमालती का प्लांट। मधुमालती भी बहुत ही अच्छा और सुंदर गुच्छे में निकलने वाले बहुत ही फ्रेगरेंट फ्लावर होते हैं ये। ज़्यादातर लोग इसको वॉल कवरिंग के लिए ग्राउंड में लगाते हैं, बहुत सुंदर लगते हैं ये। झुमका बेल भी हम इसको बोलते हैं। और मैंने इसको ग्रो बैग में ही लगा रखा है टेरेस पर और बीच में जीनिया भी कुछ ग्रो हो रहे हैं। और कितने सारे कलर ये मधुमालती में चेंज होते हैं, white, pink and red colour के। ये अपने आप ही इसके अकॉर्डिंग टू सीज़न इसके रोज़ के रोज़ इसके टेम्परेचर वाइज चेंज होता रहता है इसका कलर। और इसमें भी देखिए परसुलेन निकल रहे हैं अपने आप, ये सीड्स में से ग्रो हुए हैं। और ये कुछ हमारे फिफ्टींथ नंबर पर हैं पोर्टुलाका का प्लांट। और ये कुछ सनफ्लावर इसमें भी निकल रहे हैं ग्रो बैग्स में। और ये कुछ मेरे जिरेनियम अभी जो मैंने स्पेन फ्लावर्स थे इसके लास्ट वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था। स्पेन फ्लावर्स उतारने के बाद देखिए जेरेनियम के मेरे सारे प्लांट्स फिर से फ्लावरिंग पर आ गए हैं समर सीज़न में भी। ये अभी टेरेस पे ही पड़े हुए हैं, लेकिन मैंने इनको थोड़ा हाफ डे सनलाइट में रखा हुआ है। सुबह की धूप इसमें आती है, सुबह शाम की, और और वैसे आप इसको शेड में ही रखें। और बहुत अच्छी फ्लावरिंग इसकी फिर से स्टार्ट हो चुकी है जेरेनियम की, और डाइंथस की भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग दोबारा से हो गई है। लास्ट वीक ही मैंने आपके सामने ऐसे इनको पिंच करा था, इनके स्पेन फ्लावर्स को आप उतारते रहेंगे और ये आपको पूरा साल फ्लावरिंग देते रहेंगे। बस ये कुछ, ये देखिए पिटूनिया भी मेरा फिर से फ्लावरिंग पर है, इसके भी मैंने स्पेन फ्लावर्स उतार दिए थे और फिर से एक ही हफ्ते में इसके नए प्लांट्स फिर से फ्लावर्स इसके बड्स बन गई हैं और फ्लावर्स इसके आ रहे हैं। बस आप इसको थोड़ा शेड में ही रखें इन प्लांट्स को। यहाँ पे देखिए मैंने कुछ जो मेरे पास सीड्स पड़े थे कॉक्सकॉम्ब और सिलोशिया के मैंने डाले थे और ये सिक्सटीन्थ नंबर पर है हमारा कैना लिली का प्लांट और सेवनटीन्थ नंबर पर है ये हमारा देसी पिटूनिया का जो समर में खिलता है। और यहाँ पर मेरे सारे क्रिजेंथीमम के प्लांट मैंने क्लस्टर में इकट्ठे करके रखे हुए हैं, क्योंकि इनको भी मॉइस्चर जब आपस में मिलेगा तो मेरे प्लांट सेव रहेंगे। और ये एटीन्थ नंबर पर है कॉस्मोस का प्लांट, येलो कॉस्मोस का प्लांट। ये गर्मियों का कॉस्मोस का प्लांट है, येलो एंड ऑरेंज कलर का होता है। ये है इसका सीड, जहाँ पे इसके सीड्स गिरते हैं या वहीं पे इसके प्लांट्स भी निकलने स्टार्ट हो जाते हैं। ये भी सेल्फ जर्मिनेट फ्री का प्लांट मिला है मुझे कॉस्मोस का। और ये देखिए गर्मियों में ही हमारा चलता है ये हरी इलायची का पौधा। इसको मैंने ग्रीन नेट के नीचे नहीं रखा है, इसीलिए इसके पत्ते कुछ बर्न हो रहे हैं। और कितने सारे प्लांट्स इसमें मल्टीप्लाई हो चुके हैं, ये देखिए। इसके ये जो मल्टीप्लाई प्लांट्स होते हैं इसको हम अगस्त में शिफ्ट भी कर सकते हैं, अलग-अलग प्लांट्स भी इसके बना सकते हैं। और ये है हमारा नाइनटीन्थ नंबर पे ब्यूटीफुल खिलने वाला हमारा गर्मियों में Adenium का प्लांट। Adenium की अब मेरी फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी है। इसको मैंने प्रून करा था, Adenium पे भी मैंने पूरा वीडियो बना रखा है, मैंने इसको कैसे प्रून करा था और कैसे इसको दोबारा से रिपॉट करा है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, please do watch the link and see how to prune and repot the adenium. और ये देखिए एक और सिलोशिया की, फेदर सिलोशिया की, ये इतना सॉफ्ट टच प्लांट है ये। ये भी सब सेल्फ जर्मिनेट हुए हैं और ये प्लांटर स्ट्रॉबेरी के प्लांटर में निकले हैं। स्ट्रॉबेरी को भी इसके साथ छाया मिलती है और मेरा प्लांट सेव हो जाता है नेक्स्ट सीज़न के लिए। और यहाँ पे है हमारा ट्वेंटी नंबर पे कनेर का प्लांट, रेड कलर के कनेर का प्लांट है। और यहाँ पे ट्वेंटी फर्स्ट नंबर पे है हमारा वाइट कलर का कनेर का प्लांट। ये सब मैंने कटिंग से ग्रो किए। और यहाँ पे देखिए बहुत सारे मैंने जीनिया के सीड्स डाले थे और ये पूरा प्लांटर भर चुका है जीनिया के प्लांट्स के साथ। और यहाँ पे सब मेरे ट्वेंटी सेकेंड नंबर पे देखिए ये है हमारे सब बोगनविला के प्लांट्स। और यहाँ मिक्स एंड मैच सब मैंने इकट्ठे करके रखे हुए हैं। पर्सुलेन तो मेरे बहुत सारे प्लांटर्स में निकल रहे हैं। यहाँ पिटूनिया भी मेरे कुछ अभी तक चल रहे हैं। और यहाँ टमाटोज़, काफ़ी टमाटोज़ मैंने इसके कल भी हार्वेस्ट किए थे। ये गिलाडिया का प्लांट है। समर सीज़न में भी फ्रेंड्स हमारे प्लांट सेव हो जाते हैं, बस इनकी थोड़ी सी केयर करनी पड़ती है। ठंडा फर्टिलाइज़र डालें आप इनको और ज़्यादा फर्टिलाइज़ ना करें, महीने में या फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज़ के इंटरवल में ही इसको फर्टिलाइज़ करें और पानी रोज़ डालें। Hope you like the Monday update of my garden friends. Thanks for watching and ध्यान रखें अपने प्लांट्स का और अपना भी समर सीज़न में। Thanks for watching and happy gardening.